हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी टिप्स पर। हम लोग कर रहे थे झारखंड वस्तुनिष्ठ मनीष रंजन सर के बुक को पूरा कवर करेंगे। 20 दिनों में 3 दिन हम लोग कर चुके हैं। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो पहले प्लेलिस्ट में जाइए और तीनों वीडियो को पूरा एक बार सुन लीजिए, आपका झारखंड जीके का टेंशन खत्म हो जाएगा। आज हम लोग करेंगे डे 4 और इसमें देखेंगे झारखंड के लोक साहित्य से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। खरसावां राज के संरक्षण में निम्न में कौन सी नृत्य नाटिका विकसित हुई थी? तो खरसावां राज के संरक्षण में छऊ नृत्य विकसित हुई थी। तो आपको बताना है खरसावां राज के संरक्षण में छऊ नृत्य नाटिका विकसित हुई थी, छऊ नृत्य नाटिका विकसित हुई थी। तो सही जवाब हो गया छऊ नृत्य नाटिका। अगला देखते हैं, निम्न में किसने संथाली लोक कथाओं का संग्रहण किया? तो संथाली लोक कथाओं का संग्रहण करने वाले थे P O Bording, P O Bording. तो सही र-, सही जवाब हो गया P O Bording, P O Bording. आगे देखते हैं, जनजातीय समाज में किस वृक्ष में देवता की कल्पना की गई है? तो जनजातीय समाज में क्या आ, ए आम, बी महुआ, सी साल, डी देवदार। इसका सही जवाब है साल, यानी कि साल वृक्ष में जनजातीय समाज के द्वारा देवता का देवता की कल्पना की गई है। आगे देखते हैं, मारड़ बुरु की कल्पना किसमें की गई है? तो मारड़ बुरु की कल्पना पहाड़ में की गई है, ठीक है, पहाड़ों में मारड़ बुरु की कल्पना की गई है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं पहाड़ में की गई है, ठीक है, पहाड़ में यहाँ से देख सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि दालमी का विष्णु मंदिर किस जिले में अवस्थित है। दालमी का विष्णु मंदिर, विष्णु मंदिर किस जिले में अवस्थित है? तो इसका सही जवाब है लोहरदगा। किसमें? लोहरदगा में दालमी का विष्णु मंदिर स्थित है। रांची के गिरजाघर किस शैली में निर्मित है? गौथिक शैली में। सही जवाब हो गया गौथिक शैली में। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सी झारखंड की चित्रकला शैली नहीं है? तो झारखंड की चित्रकला शैली जो है कोहबर, सोहराई, जादो पाटिया तीनों झारखंड की चित्रकला शैली है। तो याद रखेंगे झारखंड की चित्रकला शैली दोस्तों कोहबर, सोहराई, जादो पाटिया है, लेकिन डोमकच जो है वो झारखंड की नृत्यकला शैली नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो गया डोमकच। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन कोहबर चित्रकला शैली की विषय वस्तु नहीं है? अभी हम लोगों ने देखा कि जो झारखंड की चित्रकला शैली है कोहबर चित्रकला शैली, तो इसके बारे में पूछा गया है कि जो झारखंड की चित्रकला शैली, तो इसका सही जवाब हो जाएगा रामकथा, ठीक है, रामकथा, इसका सही जवाब हो जाएगा रामकथा। एक बार हम लोग फिर से क्वेश्चन को देख लेते हैं।
निम्न में से कौन कोहबर चित्रकला शैली की विषय वस्तु नहीं है? तो कोहबर चित्रकला की विषय वस्तु राम कथा नहीं है। जैसे कि स्त्री पुरुष संबंध कोहबर चित्रकला शैली में दिखाया गया है, सांकेतिक प्रजनन भी दिखाया गया है, जादू टोने को भी दिखाया गया है, लेकिन राम कथा कोहबर चित्रकला शैली के अंतर्गत नहीं आती है। निम्न में से कौन सी एक चित्रकला की शैली है? जादो पाटिया है क्या? मैंने अभी अभी हम लोग इसके बारे में चर्चा किए कि जादो पाटिया जो है वो झारखंड की चित्रकला शैली है। तो जादो पाटिया चित्रकला शैली है, लेकिन कर्मा कर्मा एक पर्व है, आप लोग जानते हैं, छऊ नृत्य है। उसी तरह से यहाँ पर जो जादो पाटिया है वो चित्रकला शैली है। तो यहाँ से हो गया जादो पाटिया। जादो पाटिया चित्रकला शैली किस जनजातीय समूह से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है संथाल। संथाल जनजाति से जादो पाटिया चित्रकला शैली संबंधित है। ललित मोहन रॉय ने किस क्षेत्र से संबंधित है? ललित मोहन रॉय किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इसके बारे में आपको बताना है। ललित मोहन रॉय जो है वो चित्रकला से संबंधित है, ना वो पत्रकारिता से है, ना वो संगीत से है। किससे है? ललित मोहन रॉय चित्रकला से संबंधित है। निम्न में से किसे छोटा नागपुर चित्रकला शैली में निपुणता प्राप्त है? तो हरेन ठाकुर को छोटा नागपुर चित्रकला शैली में निपुणता प्राप्त है। हरेन ठाकुर छोटा नागपुर चित्रकला शैली, इस तरह से आप याद रखेंगे। आगे है कुमुनी, लोंडरा, जालोम, गिरा और भंवर जाल क्या है? जैसे कि कुमनी, फिर से एक बार नाम सुनेंगे, कुमनी, लोंडरा, जालोम, भंवर जाल। कुमनी, लोंडरा, भावोर, जालोम, गिरा और भंवर जाल। तो ये जो है ये क्या है? ये मछली पकड़ने के जाल व कांटे, पक्षी पक्षी पकड़ने का जाल, आदिवासियों के पेय पदार्थ या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब होगा मछली पकड़ने के जाल व कांटे, ये सब हैं। ठीक है, कुमुनी, लोंडरा, जालोम, भंवर जाल, ये सब मछली पकड़ने के जाल व कांटे हैं। आगे देखते हैं उरांव जनजाति की लड़कियां, उरांव जनजाति की लड़कियां सीपों को घिस घिस कर जो बनाती है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो इस तरह से आप यहाँ ये भी क्वेश्चन बना सकते हैं। यहाँ इस तरह से पूछा जा सकता है कि सीपों को घिस घिस कर झिपली किस जनजाति की, किस जनजाति की लड़कियां बनाती है? तो सीपों को घिस घिस कर जो झिपली बनाई जाती है वो बनाई जाती है उरांव जनजाति की लड़कियों के द्वारा। तो यहाँ आप सही जवाब देंगे झिपली। अगला है संथाल परगना की संथाल महिलाएं एक विशेष प्रकार का वस्त्र धारण करती है, ठीक है, जिसका नाम है, इसका नाम है पंची पाड़ हांड। पंची पाड़ हांड, इस तरह से याद रखेंगे, पंची पाड़ हांड संथाल परगना की संथाल महिलाएं वस्त्र धारण करती, उसका नाम है। डोकरा कला किस समुदाय से संबंधित है? डोकरा कला किस समुदाय से संबंधित है? माल पहाड़िया, असुर, मल्हार, कंवर। सही जवाब होगा मल्हार। डोकरा कला मल्हार से संबंधित है।
जट जटिन, भकुली, बंका और कीर्तनिया क्या है? जट जटिन, भकुली, बंका और कीर्तनिया क्या है? तो इसका सही जवाब है लोक नाट्य है। ठीक है, इसका सही जवाब है जट जटिन, भकुली, भकुली बंका और कीर्तनिया एक तरह का लोक नाट्य है। ना ये लोक संगीत है, ना ये चित्रकला शैली है, यह एक लोक नाट्य है। आगे देखेंगे दोस्तों, निम्न में से किस नाट्यकला शैली के माध्यम से गृहस्थ जीवन के उतार चढ़ाव व्यक्त किए जाते हैं? तो गृहस्थ जीवन के उतार चढ़ाव जट जटिन नाट्यकला से, नाट्यकला शैली से दिखाए जाते हैं, व्यक्त किए जाते हैं। गृहस्थ जीवन के उतार चढ़ाव जट जटिन नाट्यकला से दिखाए जाते हैं, तो आपको इसे याद रखना है। आगे देखते हैं, मुरली, बुनम, तुरही, टुइला और भेर किसके उदाहरण है? तो जो मुरली, मुरली तो आपको आप जानते होंगे, मुरली, बांसुरी, बंसी, तो ये वाद्य यंत्र है। तो यहाँ जितने भी हैं मुरली, बनम, तुरही, टुइला, भेर, ये सारे के सारे वाद्य यंत्र के उदाहरण हैं, वाद्य यंत्र के उदाहरण हैं। निम्न में से कौन सी मौसमी गीत है? तो कौन सी मौसमी गीत है? फगुआ। आप जानते होंगे फगुआ गाया भी जाता होगा, तो अगर आप झारखंड से हैं तो इसके बारे में जानते होंगे कि मौसमी गीत है फगुआ। झंझाइन गीत किसका उदाहरण है? तो जो झंझाइन गीत है वो संस्कार गीत का उदाहरण है, संस्कार गीत का। ठीक है, झंझाइन गीत राइट आंसर है संस्कार गीत का। जनाना झूमर, ठीक है, जनाना झूमर, लुझरी, डोमकच एवं खिमटा किसका उदाहरण है? तो जो जनाना, एक बार एक मिनट, ये है नृत्य गीत के, अभी हम लोगों ने ऊपर देखा था डोमकच के बारे में। जनाना झूमर, लुझरी, डोमकच एवं खेमटा किसका उदाहरण है, किसके उदाहरण है? तो ये है नृत्य गीत के। सोहराई गीत किस माह में गाया जाता है? सोहराई गीत गाया जाता है कार्तिक माह में, याद रखना है, सोहराई गीत कार्तिक माह में याद, अ, गाया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा कार्तिक। पुत्र की लंबी आयु की कामना करने के लिए पुत्रवती महिलाएं, पुत्रवती महिलाएं निम्न में से कौन सा गीत गाती है? तो आप झारखंड से हैं दोस्तों, झारखंड बिहार से हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि जितिया गीत जो है वो पुत्र की लंबी आयु के लिए गाई जाती है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा जितिया गीत। आगे देखेंगे बिहा गीत किस अवसर पर गाया जाता है? तो बिहा गीत जो है दोस्तों वो विवाह के अवसर पर गाया जाता है। ऐसे भी हम लोग गांव में ब्याह, ब्याह, विवाह इस तरह से बोलते हैं, तो ब्याह गीत विवाह के अवसर पर गाया जाता है। तो इस तरह से आपको यहाँ तक जानकारी हो गई। सावन महीने में नाग पंचमी के दिन, सावन महीने में नाग पंचमी के दिन स्त्रियों द्वारा गाया जाने वाला लोकगीत निम्न में से कौन सा है? कजली। याद रखेंगे कजली, सावन महीने में स्त्रियों द्वारा जो लोकगीत गाया जाता है उसका नाम है कजली। निम्न में से किसके द्वारा मुंडा गीतों को मुंडा दुरंग में संग्रहित किया गया है? ठीक है, तो जो निम्न में जितने भी किसके द्वारा ये कलेक्शन किया गया है, कलेक्ट किया गया है, तो इसका सही जवाब है डब्ल्यू जी आर्चर के द्वारा। मतलब मुंडा गीतों को मुंडा दुरंग में कलेक्ट करने वाले थे W G Archer, W G Archer.
आगे देखते हैं, जग जगदीश त्रिगुनायत ने मुंडारी गीतों के कितने भेद बताए हैं? जगदीश त्रिगुनायत ने मुंडारी गीतों के कितने भेद बताए हैं? राइट आंसर हो जाएगा आठ। राइट आंसर हो जाएगा आठ भेद बताए हैं। अब देखते हैं, उरांव जनजाति के छब्बीस हजार गीतों का संग्रह किस पुस्तक में संग्रहित है? तो उरांव जनजाति के छब्बीस हजार गीतों का संग्रह लील खोर से खेल, याद रखेंगे लील खोर से खेल, इसका राइट आंसर है लील खोर से खेल। एक क्या है, छब्बीस हजार गीतों का संग्रह है, एक पुस्तक है जिसमें उरांव जनजाति के छब्बीस हजार गीतों का संग्रह है, लील खोर से खेल। पूर्व पौष माह के पहले दिन में, पहले दिन से मकर संक्रांति तक गाए जाने वाला लोकगीत क्या है? तो पौष माह से, पौष माह के पहले दिन से, यानी कि जिस, जिस दिन से पौष माह का शुरुआत होता है उस दिन से लेकर मकर संक्रांति तक गाए जाने वाले लोकगीत को टूसू कहा जाता है। टूसू, तो सही जवाब हो गया टूसू। निम्न में से कौन सा पुरुषों का सामूहिक गीत है? पुरुषों का सामूहिक गीत। अभी तक हम लोगों ने देखा महिलाओं के द्वारा गाई जाने वाली लोकगीत, तो अब आप बताएंगे कि पुरुषों के द्वारा गाए जाने वाला सामूहिक गीत कौन सा है? ढप गीत। राइट आंसर हो जाएगा ढप गीत। ठीक है, ढप गीत पुरुषों के द्वारा गाए जाने वाला सामूहिक गीत है। निम्न में कौन सा एक सदानी नृत्य नहीं है? सदानी नृत्य नहीं है, तो इसका सही जवाब है कजली। सदानी नृत्य, सदानी लोक नृत्य कजली नहीं है, क्योंकि हम लोगों ने देखा कजली जो है एक लोकगीत है जो कि सावन के महीने में महिलाओं के द्वारा गाई जाती है। ठीक है, सावन के महीने में, महीने में महिलाओं के द्वारा गाई जाने वाली लोकगीत को कजली कहा जाता है। तो यहाँ पर भिनसरिया, बंगला झूमर, लुझरी, ये सारे के सारे लोक नृत्य हैं, बट ये लोकगीत है, इसीलिए आप यहाँ से ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं इस तरह से। थर्टी थ्री का निम्न में किसका सदानी लोक नृत्य में सर्वाधिक महत्व होता है? सदानी लोक नृत्य में जो सर्वाधिक महत्व होता है किसका? मादर का। किसका? मादर। मादर बजाया जाता है, एक तरह से ढोल के जैसा होता है। ठीक है, तो मादर सदानी, जब सदानी लोग लोक नृत्य करते हैं तो मादर के बिना लोक नृत्य संभव नहीं है। ठीक है, आगे देखते हैं, भजतिया, माठा, उमैठ कोटन और पैन काटन किसका उदाहरण है? भती, एक बार बोल देते हैं, भज, भजतिया, माठा, उमैठ कोटन और पैन काटन, पैन काटन किसका उदाहरण है? ये सारे के सारे सदानी लोक नृत्य हैं। आप इस तरह से नाम भी याद रख सकते हैं, आपको क्वेश्चन किसी भी तरह से पूछ लिया जा सकता है। भजतिया किस तरह का लोक नृत्य है? सदानी लोक नृत्य है। सदानी लोक नृत्य चार दे देगा, तीन दे देगा, एक और कोई अलग दे देगा, तो आपको वहां से ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं। तो आप यहां से याद भी करते जाएंगे। भजतिया, माठा, उमैट कोटन, पैन काटन, भजतिया, माठा, उमैट कोटन, पैन काटन सदानी लोक नृत्य के उदाहरण है। सदानी लोक नृत्य के उदाहरण है। सदानो।
सदानों एवं आदिवासियों द्वारा बारातियों, राजा, मंत्री, गुरु आदि के स्वागत हेतु प्रस्तुत किए जाने वाला लोक नृत्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब है पैका। ठीक है, पैका सही जवाब हो गया पैका। चढ़ंतरी, पहिल, सांझ, भिनसरिया एवं खेमटा निम्न में किस नृत्य के उपभेद हैं? इसका सही जवाब है अंगनई। अंगनई, अंगनई जो है पहिल, चढ़ंतरी, पहिल, सांझ, भिनसरिया एवं खेमटा जो है अग्नई नृत्य के उपभेद हैं। अग्नई नृत्य के उपभेद हैं। निम्न में से, निम्न में से किस नृत्य में श्रृंगार और भक्तिपरक गीतों में राधा कृष्ण प्रसंग की प्रस्तुति प्रमुखता से होती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट दोस्त जानकारी है दोस्तों, आपको इसकी जानकारी होनी भी चाहिए कि जो आ, किस नृत्य में, तो कली नृत्य में श्रृंगार और भक्तिपरक गीतों में राधा कृष्ण प्रसंग की प्रस्तुति प्रमुखता से होती है, जिसका सही जवाब है, राइट आंसर है कली। ठीक है, कली याद रखेंगे। कली नृत्य की प्रमुख नर्तकी को किस नाम से जाना जाता है? तो कली नृत्य की प्रमुख नर्तकी को खिलाड़ी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? तो सही जवाब हो गया खिलाड़ी। आगे देखते हैं, जदुर और जदुर, जापी, जापी, गेना, खेमटा, खेमटा और जरगा, और जरगा, बुरु एवं जाली निम्न में से किस जनजातीय समूह के लोक नृत्य है? तो यहाँ इस तरह से भी आप याद रखेंगे दोस्तों, ये एक क्वेश्चन ही नहीं है, यहाँ पर जितने भी डांस फॉर्मेट आपको दिखे, देखे, देख रहे हैं, ये सारे के सारे आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो इसीलिए आप यहाँ से इस तरह से याद रख लेंगे। केवल आप पूरा का पूरा वीडियो सुन लेते हैं, पूरा सीरीज देख लेते हैं, तो मैं गारंटी देता हूँ कि आपको jharkhand gk से कोई परेशानी नहीं होगी दोस्तों। तो यहाँ से आप देखिए, जदुर और जदुर, जापी, गेना, खेमटा और जरगा, बुरु एवं जाली, ये जो लोक नृत्य हैं ये मुंडा समाज के लोक नृत्य हैं। फिर से एक बार बोलते हैं, जदुर और जदुर, जापी, गेना, खेमटा और जरगा, बुरु एवं जाली मुंडा समाज के लोक नृत्य हैं। जदुर नृत्य किस अवसर पर प्रस्तुत किया जाता है? सरहुल। जब सरहुल होता है दोस्तों तो सरहुल के अवसर पर जदुर नृत्य प्रस्तुत किया जाता है मुंडा जनजातीय समाज के द्वारा। ठीक है, आगे देखते हैं कि जो दंसई नृत्य होता है किस त्यौहार के अवसर पर प्रस्तुत किया जाता है? तो दशहरा के अवसर पर आप लोग अगर गांव से होंगे तो आप जानते होंगे कि पहले जब दशहरा में जो आदिवासियों के द्वारा, मुंडा समाज के द्वारा एक नृत्य किया जाता था, उस नृत्य को कहा जाता है दंसई नृत्य। आप लोग देखे भी होंगे इस नृत्य को, दंसई नृत्य। निम्न में से किस नृत्य को विवाह संस्कार के अवसर पर किया जाता है? तो विवाह संस्कार के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य है दोहा। दोहा नृत्य जो है वो विवाह संस्कार के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य है दोस्तों, याद रखेंगे। सामूहिक शिकार के अवसर पर किए जाने वाला नृत्य कौन सा है? दोगेंड। ठीक है, दोंगेड जो है वो सामूहिक शिकार के अवसर पर किए जाने वाला नृत्य है, दोंगेड। ठीक है, अब देखते हैं कि जो निम्न में से कौन सा एक पुरुष प्रधान नृत्य है, कौन सा एक पुरुष प्रधान नृत्य है? तो दोंगेड है। अभी हम लोगों ने देखा कि दोंगेड जो है वो शिकार, जब लोग शिकार पर निकलते हैं, सामूहिक रूप से शिकार पर निकलते हैं, तो जो नृत्य करते हैं आदिवासी समाज, समाज के द्वारा जो नृत्य किया जाता है उसका नाम है दोंगेड। तो वो दोंगेड जो मतलब शिकार कौन करते हैं? पुरुष करते हैं। तो पुरुष प्रधान नृत्य कौन सा हो गया? दोंगेड हो गया, याद रखेंगे। तो जा, जामताड़ा पर्व के अवसर पर कौन सा नृत्य किया जाता है? जामताड़ा अवसर के पर्व पर, ए, जामताड़ा पर्व के अवसर पर शिकारी नृत्य किया जाता है। तो आपसे अभी थोड़ा देर पहले मैंने आपको बताया कि शिकारी लोग जब एक समूह में नृत्य करते हैं तो उस नृत्य को जोंग दोंगेड कहा जाता है। इससे आप कंफ्यूज मत होइएगा। जामताड़ा पर्व के अवसर पर शिकारी नृत्य किया जाता है, शिकारी नृत्य किया जाता है, याद रखिएगा। अब देखते हैं आगे, किस नृत्य के अवसर पर, किस नृत्य के अवसर पर महिलाओं द्वारा चुमावड़ी गीत गाया जाता है? किस नृत्य के अवसर पर महिलाओं द्वारा चुमावड़ी गीत गाया जाता है? तो ये गाया जाता है सोहराई, सोहराई में, ठीक है। दोसमी नृत्य किस माह में किया जाता है? तो दोसमी नृत्य जो है दोस्तों वो अगहन माह में किया जाता है। अगहन ये हिंदी मास है सारे के सारे, पूस, अगहन, भाद्र, चैत्र, माघ, आश्विन, कार्तिक, तो ये सारे के सारे ये हिंदी मास हैं, ठीक है, हिंदी के महीने के मंथ है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। अगहन के मौसम में, अगहन के मंथ में, अगहन के मास में, माह में दोसमी नृत्य किया जाता है। अगहन के माह में दोसमी नृत्य किया जाता है। निम्न में कौन सा एक लोक नृत्य है? ठीक है, तो सकरात जो है एक लोक नृत्य है, सकरात एक लोक नृत्य है। लेकिन अखरा, सरना, सरना को मैंने आपको, आपको बताया था कि सरना जो था पूजा स्थल था, ठीक है, लेकिन कौन से जनजाति का पूजा स्थल था आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। दोस्तों आप तो वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हैं, लोगों तक नहीं पहुंचा रहे हैं, तो प्लीज़ करके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए कि किसी का भला हो सके। केवल सुन लेने से पूरा का पूरा झारखंड यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। दूसरा बात यह है कि इस चैनल पर बहुत सारे बुक्स का आपके सामने लेकर आएंगे, बहुत अच्छे से समझाकर, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। अब देखते हैं कि जो सकरात है वो एक लोक नृत्य है। सकरात एक लोक नृत्य है। किस नृत्य को धान बोने की समाप्ति के उपरांत किया जाता है? तो धान बोने की समाप्ति के उपरांत जो है हेरो नृत्य किया जाता है। कौन सा नृत्य किया जाता है? हेरो नृत्य, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि जो जोमनामा नृत्य है, जोमनामा नृत्य किस अवसर पर किया जाता है? तो जोमनामा नृत्य है दोस्तों, जो जैसे कि देखिए अब खेती हो गई तो जो अन्न नया आता है, तो नया अन्न जब ग्रहण कर किया जाता है लोगों के द्वारा, उस समय जोमनामा नृत्य किया जाता है। जोमनामा नृत्य क्या कब किया जाता है? तो नए अन्न ग्रहण करने पर, नए अन्न ग्रहण करने पर। अब देखते हैं हरियो, हरियो किन भर हल्का, डोयोर एवं लहसुआ किस समुदाय से संबंधित नृत्य है? तो ये सारे के सारे नृत्य है जो दोस्तों ये खड़िया समुदाय से संबंधित हैं। आपको याद रखना है, हारियो, किनभर, हल्का, डोयोर, लहसुआ। हारियो, किनभर, हल्का, डोयोर, लहसुआ, ये सारे के सारे नृत्य जो हैं खड़िया समुदाय से संबंधित हैं, खड़िया समुदाय से संबंधित है। निम्न में कौन सा युवाओं का जतरा नृत्य है? तो जो युवाओं का जतरा नृत्य है वो है हारियो। कौन सा नृत्य है? हारियो नृत्य युवाओं का जतरा नृत्य है। अब देखते हैं किस नृत्य के अवसर पर पाडू गीत गाया जाता है। किस नृत्य के अवसर पर पाडू गीत गाया जाता है? तो ये है हल्का। कौन सा? हल्का। और अभी मैंने कहा कि हल्का जो नृत्य है, लोक नृत्य, वो खड़िया समुदाय से संबंधित है। तो हल्का जो है, हल्का नृत्य करने पर पाडू गीत गाया जाता है, तो ये भी क्वेश्चन हो जाएगा, है ना। उसके बाद हम लोग देखते हैं निम्न में से किस नृत्य में बड़े, बूढ़े, बूढ़िया सभी सम्मिलित होते हैं, ठीक है, सभी मिलकर इसमें डांस करते हैं, नृत्य करते हैं। तो इसका ये इसका जो नृत्य है दोस्तों वो है जेठवारी, जेठ, जेठवारी, जेठवारी ठड़िया, जेठवारी ठड़िया, ठीक है, जेठवारी ठड़िया। तो इससे आपको याद रखना है जेठवारी ठड़िया। इंद्र जत्रा नृत्य किस माह में किया जाता है? इंद्र जत्रा नृत्य जो है दोस्तों वो आश्विन के माह में किया जाता है। आश्विन के माह में इंद्र जत्रा नृत्य किया जाता है, आश्विन के माह में। अभी मैंने बताया था हिंदी मास की ये सारे के सारे मंथ है। अब देखिए फग्गू, खत्री, तुसगो एवं धुड़िया किस समुदाय से संबंधित लोक नृत्य है? तो जो फग्गू, खत्री, एक बार फिर से सुन लीजिए, फग्गू, खत्री, तुसगो, धुड़िया, ये सारे के सारे जो है दोस्तों ये हैं उरांव जनजाति से संबंधित नृत्य हैं, उरांव जनजाति से संबंधित नृत्य है। उसके बाद देखिए पहिल, झांसा, अधरतिया, जदीरा, चटनी गीत किस नृत्य के अवसर पर प्रस्तुत किए जाते हैं? तो जो डोडोंग नृत्य है दोस्तों, डोडोंग, डोडोंग नृत्य के अवसर पर पहिल, झांसा, अधरतिया, जदीरा एवं चटनी गीत गाया जाता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं निम्न में से किस नृत्य की पहचान धूल उड़ाने वाले नृत्य के रूप में होती है? तो जो धूल उड़ाने वाले नृत्य है दोस्तों यह है धुड़िया। कौन सा? धुड़िया नृत्य है। अब देखिए करम पर्व की समाप्ति पर कौन सा नृत्य होता है? करम पर्व की समाप्ति पर तुसगो नृत्य होता है। तुसगो याद रखेंगे, तुसगो नृत्य जो है वो करम पर्व की समाप्ति पर होता है। यूनेस्को द्वारा छऊ नृत्य को कब विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया? यूनेस्को द्वारा छऊ नृत्य को जो है विश्व विरासत की सूची में 2010 में शामिल किया गया था। छऊ नृत्य को यूरोप तक पहुंचाने का श्रेय किन्हें दिया जाता है? तो छऊ नृत्य को यूरोप तक पहुंचाने का श्रेय दिया जाता है राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह को। राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह को छऊ नृत्य को यूरोप तक पहुंचाने का क्रेडिट उन्हीं को दिया जाता है। निम्न में से किस नृत्य में मुखौटे का प्रयोग होता है? तो जो मुखौटे का प्रयोग होता है दोस्तों वो किस नृत्य में होता है? छऊ नृत्य में होता है। आप अगर छऊ नृत्य नहीं देखे हैं तो आप रांची, जमशेदपुर इन सब इलाके में जाएंगे तो आप छऊ नृत्य देख पाएंगे। तो जो नृत्य है उसमें मुखौटे का प्रयोग किया जाता है वो छऊ नृत्य है। निम्न में से कौन सा एक लोक नृत्य है? कौन सा एक लोक नृत्य है? तो झांझ, करताल, ये सारे के सारे लोक नृत्य नहीं है, छेछाड़ी लोक नृत्य है। तो जो छेछाड़ी है दोस्तों ये लोक नृत्य है, छेछाड़ी एक लोक नृत्य है। तो राइट आंसर हो जाएगा लोक नृत्य। टामाक, सिंगा, झांझ एवं बनम किसका उदाहरण है? फिर से एक बार बोलते हैं, टामाक, सिंगा, झांझ, बनम सारे के सारे जो हैं एक इंस्ट्रूमेंट है, बजाने वाले इंस्ट्रूमेंट है, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है, तो वाद्य यंत्र है सारे के सारे, टामाक, सिंगा, झांझ एवं बनम। ठीक है, उसके बाद देखिए निम्न में कौन सा एक तंतु वाद्य यंत्र का उदाहरण है? तंतु यानी कि जो क्या होता है कि आप देखते हो गिटार वगैरह में तंतु लगता है ना, तो उसी तरह से तंतु वाद्य यंत्र का उदाहरण जो है वो बाउंग है। क्या है? बाउंग, याद रखेंगे, बाउंग जो है तंतु वाद्य यंत्र का एक उदाहरण है। केंद्रा किस प्रकार के वाद्य यंत्र का उदाहरण है? तो बताइए केंद्रा किस प्रकार के वाद्य यंत्र का उदाहरण है? तो ये भी तंतु वाद्य यंत्र का ही उदाहरण है। तो यहाँ से दो, दो वाद्य यंत्र आपको पता होने चाहिए, हमने बात किया है बाउंग और तंतु ए, केंद्रा, ये दो जो है तंतु वाद्य यंत्र हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि जो निम्न में से किस वाद्य यंत्र का निर्माण नारियल के खोल को आधा काट कर, ठीक है, देखिए नारियल को खोल को आधा काट कर, आधा काट कर उसके ऊपर गोह का चमड़ा मढ़ कर किया जाता है। ठीक है, तो नारियल के ऊपर जो है नारियल का खोल बना लिया जाता है, ठीक है, उसको काट कर उसके ऊपर चमड़ा का मतलब मढ़ दिया जाता है। तो बताइए कि ये जो है किस किस टाइप के वाद्य यंत्र है? तो बनम है। ये किस टाइप का है? बनम या वाद्य यंत्र बनाया जाता है। किस तरह से? नारियल का मतलब काट लिया जाता है उसको आधा और उसके ऊपर क्या किया जाता है, चमड़े का मतलब मढ़ दिया जाता है, तो उसे बनम कहा जाता है। बनम याद रखेंगे। निम्न में कौन सा एक वाद्य यंत्र का उदाहरण है? आप बताइएगा, आप बताइएगा अब कि दंसय क्या है। एक हमने अभी बात किया था दंसय, सकरात, उसके बारे में भी हमने बात किया। टुइला, ये जो है एक वाद्य यंत्र का उदाहरण है। छेछाड़ी अभी मैंने बात किया है, छेछाड़ी जो है था उसके बारे में अभी बात किया। तो आप अगर पूरा वीडियो देखते हैं, दो बार तीन बार देखिए, उसको स्पीड बढ़ाकर देखिए, तो आपको पूरी पूरा का पूरा याद हो जाएगा। तो जो टुइला है दोस्तों वाद्य यंत्र है, लेकिन दसय, सकरात, छेछाड़ी इसके बारे में हमने पीछे बात कर लिया है। निम्न में किस वाद्य यंत्र को झारखंडी वायलिन कहा जाता है? झारखंडी वायलिन केंद्री को कहा जाता है। एक तंतु, अभी मैंने बताया कि तंतु बेस्ड क्या है, ये एक वाद्य यंत्र है, तो ये झारखंडी वायलिन है केंद्री। उसके बाद देखिए छऊ नृत्य में किस वाद्य यंत्र की आवाज़ से युद्ध और सैनिक प्रयाण जैसे दृश्यों को साकार किया जाता है? ठीक है, तो धमस जो है एक, एक प्रकार का वाद्य यंत्र है धमस। ठीक है, याद की याद रखिएगा, धमस एक प्रकार का वाद्य यंत्र है जिसमें छऊ नृत्य जब होता है तो उसमें युद्ध और सैनिक प्रयाण जैसे दृश्यों को दिखाने के लिए, उसको मतलब उस तरह से दिखाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं कि निम्न में से किस जिले से छऊ नृत्य की उत्पत्ति हुई है। तो छऊ नृत्य की जो उत्पत्ति हुई दोस्तों वो सरायकेला खरसावां से हुई है, ठीक है। छऊ नृत्य की उत्पत्ति हुई है सरायकेला खरसावां से। अब हम लोग देखेंगे झारखंड के दर्शनीय स्थल के बारे में। झारखंड के दर्शनीय स्थल के नवरत्न किला, नवरत्नगढ़ का किला किस जिले में स्थित है? तो नवरत्नगढ़ का किला जो है वो गम, गुमला में स्थित है, ठीक है। नवरत्नगढ़ का किला गुमला में स्थित है, याद रखिएगा, नवरत्नगढ़ का किला गुमला में स्थित है। निम्न में से किस राजा ने इचाक किले का निर्माण करवाया था? तो जो इचाक किले का निर्माण करवाया था वो रतन सिंह जी के द्वारा करवाया गया था। रतन सिंह जी के द्वारा इचाक किले का निर्माण करवाया गया था। इचाक किले राजा मानसिंह द्वारा किस किले का निर्माण कराया गया था? तो राजमहल का किला जो है वो राजा मान सिंह के द्वारा कराया गया था। हमने झारखंड के इतिहास में जब पूरा का पूरा उसमें एमसीक्यू देखे मनीष रंजन सर के बुक से, तो उसमें हम लोगों ने हम लोगों ने इसके बारे में चर्चा किया है। आप प्लीज़ सारे के सारे वीडियो देखिएगा, आपको कोई परेशानी नहीं होगी झारखंड जीके से रिलेटेड। अब देखिए, निम्न में से किस किले के निर्माण में अधिकांशतः मिट्टी का ही प्रयोग किया गया था? किस किले के निर्माण में अधिकांशतः मिट्टी का ही प्रयोग किया गया था? तो जो जगन्नाथपुर किला है ना दोस्तों, उसमें अधिकांशतः मिट्टी का ही प्रयोग किया गया है। जगन्नाथपुर किला में अधिकांशतः इसमें मिट्टी का प्रयोग किया गया है। और इचाक किला किसने बनाया था? अभी मैंने अभी बात किया, ठीक है। उसके बाद वो देखिए कि अलीनगर का किला किस रोहिला सरदार द्वारा निर्मित करवाया गया था? अलीनगर का किला किस रोहिला सरदार के द्वारा निर्मित करवाया गया था? मुजफ्फर खां, अकबर खां, दाऊद खां या फिर इस्लाम खां? तो इसका सही जवाब है मुजफ्फर खां। मुजफ्फर खां के द्वारा रोहिला अलीनगर का किला बनवाया गया था। और ये भी पूछा जा सकता है ये कौन से सरदार थे? रोहिला सरदार थे, ठीक है, रोहिला सरदार थे। इसके बारे में हमने चर्चा किया। अब देखिए, शत्रु किला किस राजवंश से संबंधित माना जाता है? शत्रु किला जो है दोस्तों वो नागवंशी राजवंश से संबंधित माना जाता है, शत्रु किला, ठीक है, शत्रु किला नागवंशी संबंधित माना जाता है। अब देखिए, वैद्यनाथ धाम देवघर में मानसरोवर तालाब का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो वैद्यनाथ धाम देवघर में मानसरोवर का, मानसरोवर तालाब का निर्माण जो दोस्तों करवाया गया है मान सिंह के द्वारा करवाया गया है, इसीलिए इसका नाम है मानसरोवर। मान सिंह के द्वारा करवाया गया, इसीलिए इसका नाम है मानसरोवर। और एक राजमहल का किला भी मान सिंह के द्वारा बनवाया गया, ठीक है। उसके बाद देखिए, माँ भद्रकाली मंदिर किस जिले में अवस्थित है? तो माँ भद्रकाली मंदिर जो है दोस्तों वो जो जिले में, जिस जिले में स्थित है उसका नाम है एक मिनट, हाँ, माँ भद्रकाली मंदिर चतरा जिला में स्थित है। किसमें? चतरा जिला में स्थित है, चतरा जिला में स्थित है, याद रखिएगा चतरा जिला में स्थित है। पारसनाथ का मंदिर किस संप्रदाय से संबंधित है? जैन संप्रदाय से संबंधित है, इसके बारे में सब जानते होंगे, है ना। उसके बाद देखिए, किस तीर्थंकर की महासमाधि का संबंध पारसनाथ मंदिर से माना जाता है? इसके बारे में भी आप जानते होंगे, जो तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, ठीक है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, इनकी समाधि, महासमाधि का संबंध पारसनाथ मंदिर से माना जाता है और ये गिरिडीह में है, ठीक है। उसके बाद देखिए, झारखंडी धाम किस नदी तट पर स्थित है? झारखंडी धाम जो है वो इरगा नदी तट पर स्थित है, इरगा नदी तट पर स्थित है झारखंडी धाम। निम्न में से, निम्न में से झारखंडी धाम गिरिडीह जिले में स्थित है और किस नदी पर? तो इरगा नदी पर। किस नदी तट पर? इरगा नदी तट पर। और झारखंडी धाम गिरिडीह जिले में स्थित है, तो ये भी याद रखिएगा झारखंडी धाम। सारंडा जंगल किस जिले में है? ठीक है, तो सारंडा जंगल जो है वो पश्चिमी सिंहभूम में है, सारंडा जंगल पश्चिमी सिंहभूम में है। अब हम लोग देखते हैं आगे, निम्न में से पूर्वी सिंहभूम जिले में है, ठीक है, पूर्वी सिंहभूम जिले में कौन सा, ये सारे के सारे जो दिए गए हैं, पारसनाथ मंदिर, ठीक है, पारसनाथ मंदिर पूर्वी सिंहभूम जिले में है क्या? नहीं, ये गिरिडीह में है। झारखंडी धाम अभी हमने देखा कि किस, कहाँ पर स्थित है, ये गिरिडीह जिले में है। और उसके बाद महामाया मंदिर, इसके बारे में आप बताएंगे ये किस जिले में है। लेकिन डिमना झील जो है, जो डिमना लेक है, वो पूर्वी जी सिंहभूम जिले में स्थित है। आप अगर जमशेदपुर गए हैं तो आपको इसकी जानकारी होगी। उसके बाद देखिए, महामाया मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? महामंदिर, महामाया मंदिर का निर्माण राजा गजघंट के द्वारा करवाया गया था। राजा गजघंट के द्वारा महामाया मंदिर का निर्माण करवाया गया था। झारखंडी धाम किस देवी देवता को समर्पित है? झारखंडी धाम भगवान शिव को समर्पित है, भगवान शिव को समर्पित है झारखंडी धाम, याद रखिएगा भगवान शिव। अब हम लोग देखते हैं बेनी सागर मंदिर किस जिले में अवस्थित है। बेनी सागर मंदिर जो है दोस्तों वो है पश्चिमी सिंहभूम में, पश्चिमी सिंहभूम में बेनी सागर मंदिर स्थित है। अब हम लोग देखते हैं कि जो भारत सरकार द्वारा कब बेनी सागर मंदिर के सभी प्राचीन स्थलों, ठीक है, सभी प्राचीन स्थलों एवं मूर्तियों आदि का सर्वेक्षण कराया था, ठीक है, यानी कि भारत सरकार ने, भारत सरकार ने बेनी सागर मंदिर के सभी प्राचीन स्थलों, सभी प्राचीन स्थलों एवं मूर्तियों का सर्वेक्षण कराया था, ठीक है। तो ये पूछा जाएगा तो इसका सही जवाब है उन्नीस सौ चौवन में, सन उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार के द्वारा बेनी सागर मंदिर के सभी प्राचीन स्थलों एवं मूर्तियों का सर्वेक्षण करवाया गया था। अब हम लोग देखते हैं कि जो शारदीय दुर्गा उत्सव के अवसर पर माँ छिन्नमस्तिका, माँ छिन्नमस्तिका मंदिर में सबसे पहले किस आदिवासी समुदाय की पूजा की जाती है? इसका सही जवाब है संथाल। इसका सही जवाब है संथाल, ठीक है, तो इसे आपको याद रखना है, संथाल आदिवासी समुदाय की पूजा की जाती है।
अब हम लोग देखते हैं निम्न में से कौन किस मंदिर में सोलह भुजाओं वाली माँ भगवती की प्रतिमा है। सोलह भुजाओं वाली माँ भगवती की प्रतिमा जो है वो देवड़ी मंदिर में है, देवड़ी मंदिर में है। अगर आप रांची गए हैं और जमशेदपुर के बीच में है देवड़ी मंदिर, ऐसे तो रांची जब जाएंगे तो देवड़ी मंदिर जरूर जाइएगा, क्योंकि सोलह भुजाओं वाली माँ भगवती की प्रतिमा कहाँ पर है? देवड़ी मंदिर में। बहुत ही फेमस मंदिर है, ठीक है। उसके बाद देखिए हल्दी घाटी मंदिर किस जिले में अवस्थित है? तो हल्दी घाटी मंदिर जो है दोस्तों वो गुमला जिले में स्थित है, गुमला जिले में। ना वो चतरा में है, ना हजारीबाग में, ना साहेबगंज में, कहाँ पर है? गुमला जिले में स्थित है। राम सीता लक्ष्मण का भव्य मंदिर कहाँ पर है? राम सीता लक्ष्मण का भव्य मंदिर बोडेया मंदिर है। जो बोडेया मंदिर है वो राम सीता लक्ष्मण का भव्य मंदिर है, ठीक है। मदन मोहन मंदिर किस शहर में अवस्थित है? मदन मोहन मंदिर है दोस्तों रांची में अवस्थित, रांची में अवस्थित है मदन मोहन मंदिर, मदन मोहन मंदिर रांची में अवस्थित है। अब देखिए कि जो नागवंशी राजा रघुनाथ शाह थे, नागवंशी राजा रघुनाथ शाह द्वारा किस मंदिर का निर्माण करवाया गया था? तो नागवंशी राजा थे रघु रघुनाथ शाह, और इसके द्वारा जो मंदिर का निर्माण करवाया गया था वो है चुटिया मंदिर। कौन सा मंदिर? चुटिया मंदिर का निर्माण करवाया गया था नागवंशी राजा रघुनाथ शाह के द्वारा। अब देखते हैं भारत सरकार द्वारा किस स्थल को विशिष्ट धर्म स्थल के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया गया है। इसका सही जवाब है मलूटी। निम्न में से किस मंदिर में भगवान शिव का सफ़ेद ज्योतिर्लिंग है? भगवान शिव का सफ़ेद ज्योतिर्लिंग ठाकुरबाड़ी मंदिर में है, ठाकुरबाड़ी मंदिर में। अब देखते हैं कि जो निम्न में से किस मंदिर में महिलाओं का प्रवेश वर्जित है? तो महिलाओं का प्रवेश मंगल चंडी मंदिर में वर्जित है, मंगल चंडी मंदिर में वर्जित है महिलाओं का प्रवेश। किस मंदिर के संबंध में यह मान्यता है कि यहाँ माता सती की दाहिनी जांघ गिरी थी? ठीक है, तो जो माता सती की दाहिनी जांघ योगिनी मंदिर में गिरी थी, ऐसी मान्यता है। और ये योगिनी मंदिर गोड्डा में है, आप कभी गोड्डा आएंगे तो ज़रूर योगिनी मंदिर का दर्शन करेंगे, ठीक है। तो माता योगिनी कहा जाता है कि माता सती की दाहिनी जांघ योगिनी मंदिर में गिरी थी। अब देखिए तेलकुप्पी मंदिर, ठीक है, तेलकुप्पी मंदिर किस नदी तट पर स्थित है? तेलकुप्पी मंदिर दामोदर नदी तट पर स्थित है, दामोदर नदी तट पर तेलकुप्पी मंदिर स्थित है। अब देखते हैं जी ई एल चर्च, ठीक है, जी ई एल चर्च का निर्माण किस वास्तुशास्त्री द्वारा किया गया था? पेस्टर हिराजोंग, पेस्टर हिराजोंग, सही जवाब पेस्टर हिराजोंग। किस मंदिर में मदन रति की आलिंगन मुद्रा में विशाल मूर्ति है? ठीक है, तो जो दालमी मंदिर है उसमें मदन रति की आलिंगन मुद्रा में विशाल मूर्ति है। अब देखते हैं निम्न में से किस राजा की राजधानी जपला थी? तो जपला तो जी प्रताप धवल की राजधानी थी, ठीक है, प्रताप धवल की राजधानी जपला थी। अब देखते हैं पालकोट राजमहल किस राजवंश से संबंधित है? पालकोट राजमहल नागवंशी राजवंश से संबंधित है, नागवंशी, पालकोट राजमहल नागवंशी राज राजवंश से संबंधित है।
ठीक है, अब देखते हैं कार्तिक पूर्णिमा के दिन किस मंदिर में मेला लगता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन रामरेखा मंदिर में मेला लगता है। ठीक है, कार्तिक पूर्णिमा के दिन रामरेखा मंदिर में मेला लगता है। आप अगर कभी रामरेखा मंदिर जाएंगे तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन जाएंगे क्योंकि वहाँ मेला लगता है। अब देखिए संत पॉल गिरजाघर अवस्थित है कहाँ पर? हजारीबाग, चतरा, रांची या फिर बोकारो। तो इसका सही जवाब है रांची में संत पॉल गिरजाघर है। ठीक है, सेंट पॉल चर्च आप जानते ही होंगे। शाहपुर किले का निर्माण किस चेरो राजा द्वारा करवाया गया था? यहाँ पर दो तीन क्वेश्चन है, केवल एक ही क्वेश्चन नहीं है, दो तीन क्वेश्चन है। ऐसे ही सारे के सारे जितने भी आप क्वेश्चन देखें उसमें दो तीन दो तीन क्वेश्चन है। तो आप अगर सही से जानकारी इसका लेना चाहते हैं तो पूरा वीडियो देखिए। उसके बाद देखिए जो गोपाल गोपाल रॉय थे, गोपाल रॉय चेरो राजा थे और शाहपुर का शाहपुर का निर्माण करवाया था। तीन क्वेश्चन हो गया। अब देखिए डोमरी बुरु मेला किस जिले में लगता है? तो डोमरी बुरु मेला जो है वो खूंटी जिले में लगता है। खूंटी जिले में डोमरी बुरु मेला लगता है। पिठोरिया का ईदगाह किसके द्वारा निर्मित करवाया गया था? पिठोरिया का ईदगाह शेर शाह जी के द्वारा निर्मित करवाया गया था। ठीक है, साहिबगंज की जामी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? साहिबगंज की जामी मस्जिद का निर्माण जो है दोस्तों राजा मानसिंह के द्वारा करवाया गया था। राजा मानसिंह के द्वारा साहिबगंज की जामी मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। लुगु पहाड़ किस आदिवासी समुदाय का सर्वोच्च तीर्थ स्थल है? लुगु पहाड़ संथाल आदिवासी समुदाय का सर्वोच्च तीर्थ स्थल है लुगु पहाड़। किस जिले में, किस जिले से हड़प्पा सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो पलामू जिले से हड़प्पा सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, आपको ये याद रखना चाहिए। पलामू जिले से हड़प्पा सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। निम्न में से किसके द्वारा नेतरहाट को पर्वतीय स्टेशन के रूप में विकसित किया गया? एडवर्ड गेट के द्वारा। एडवर्ड गेट के द्वारा जो है एडवर्ड गेट, इसके द्वारा नेतरहाट को पर्वतीय स्टेशन के रूप में विकसित किया गया। चतरा गुरुद्वारा नदी किस तट, चतरा गुरुद्वारा किस नदी तट पर स्थित है? ठीक है, तो जो चतरा गुरुद्वारा है दोस्तों निरंजना नदी तट पर स्थित है। निरंजना नदी तट पर चतरा गुरुद्वारा स्थित है। निम्न में से कौन सा मंदिर एक प्रख्यात तंत्रपीठ है? ठीक है, प्रख्यात तंत्रपीठ है। तो जो माँ उग्र तारा मंदिर है दोस्तों एक प्रख्यात तंत्रपीठ है माँ उग्र तारा मंदिर। संगरी दालान के निर्माता कौन थे? जो संगली संगरी दालान है उसके निर्माता कौन थे? संगरी दालान के निर्माता भी मानसिंह थे। तो मानसिंह ने झारखंड में बहुत कुछ बनाया है, याद रखेंगे। अब देखते हैं कैथा शिव मंदिर स्थित है कहाँ पर? कैथा शिव मंदिर रामगढ़ में स्थित है। रामगढ़ में स्थित है कैथा शिव मंदिर, देख लीजिए। निम्न में से किसे भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया गया है? तो भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय धरोहर धरोहर जो है वो घोषित किया गया है कैथा शिव मंदिर को, और ये रामगढ़ में स्थित है, रामगढ़ में। रिखिया आश्रम किस जिले में स्थित है? रिखिया आश्रम जो है दोस्तों वो देवघर जिले में स्थित है। रिखिया आश्रम आश्रम देवघर जिले में स्थित है। देवघर जिले में रिखिया आश्रम है, ठीक है। निम्न में से देवघर जिले में क्या स्थित है? देवघर जिले में त्रिकुट पर्वत, माता चंचला देवी मंदिर, महादानी मंदिर या फिर दालमी का मंदिर। तो त्रिकुट पर्वत देवघर जिले में अवस्थित है, त्रिकुट पर्वत। अब देखिए, प्रसिद्ध झुमरी तिलैया शहर किस जिले में स्थित है? झुमरी तिलैया शहर किस जिले में स्थित है? कोडरमा, लातेहार, हजारीबाग या फिर गिरिडीह। तो इसका सही जवाब है कोडरमा। कोडरमा में झुमरी तिलैया शहर स्थित है, कोडरमा जिले में। अब देखते हैं बेनी सागर का प्रसिद्ध शिव मंदिर किस जिले में स्थित है? बेनी सागर का प्रसिद्ध शिव मंदिर, बेनी सागर के बारे में हमने बात किया, बेनी सागर का प्रसिद्ध शिव मंदिर पश्चिमी सिंहभूम में स्थित है, ठीक है, पश्चिमी सिंहभूम में स्थित है। प्रसिद्ध बंसीधर मंदिर स्थित कहाँ पर है? तो प्रसिद्ध जो बंसीधर मंदिर है दोस्तों वो गढ़वा जिले में स्थित है, गढ़वा जिले में स्थित है। मंदिरों का गांव मलूटी किस जिले में स्थित है? मंदिरों का गांव मलूटी जो है वो दुमका जिले में स्थित है, दुमका जिले में स्थित है। तो आप मलूटी अगर जाएंगे तो यहाँ जरूर एक बार विजिट कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए, निम्न में से कौन सा झारखंड में गाया जाने वाला ऋतु गीत नहीं है? तो झारखंड में चतुर्मासा गाया जाता है, बारहमासा गाया जाता है, चैता गाया जाता है, ठीक है, लेकिन कार्तिक मासा झारखंड में नहीं गाया जाता है। तो आप इस तरह से याद रखेंगे। तो दोस्तों ये रहा हमारा झारखंड से रिलेटेड डे फोर का सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें और कमेंट करें कि आपको और कौन सा वीडियो चाहिए, क्या आपको सब्जेक्टिव चाहिए तो आप सब्जेक्टिव के बारे में बोले, सब्जेक्टिव भी बहुत अच्छे से समझाकर आप लोग के सामने पेश किया जाएगा। तो तब तक के लिए हम लोग आपसे, हम आपसे अलविदा लेते हैं। कल मिलेंगे हम लोग डे फाइव के साथ और ऐसे ही कल हम लोग करने वाले हैं झारखंड का साहित्य व साहित्यकार डे फाइव में। तो आप ज़रूर इस वीडियो सीरीज़ को देखिए और लोगों तक शेयर कीजिए दोस्तों, ताकि हम आपके सपोर्ट से इतने हतप्रभ, इतने खुश हो, खुशनुमा माहौल बन जाए कि आपके लिए मेहनत करने में हमें थोड़ी भी परेशानी ना हो। चलिए तब हम मिलते हैं अगले सेशन में।